तो welcome है दोस्तों, नमस्कार है आप सभी का। ना जोहार। इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि अभी झारखंड के यूनिवर्सिटियों में ग्रेजुएट अप्रेंटिस का फॉर्म आया है, ठीक है। इसमें क्या काम होगा, क्यों इनको सिलेक्शन दिया जा रहा है, क्या मतलब पूरा डिटेल में हमें बताइए, हम कुछ नहीं जानते हैं। चलिए जितना जानता हूँ मैं उतना बताता हूँ। देखिए सबसे पहले मैं थोड़ा सा जानना चाहूँगा या बताना चाहूँगा, ठीक है, दो दोनों चीज़ें कि जितना भी यूनिवर्सिटी है झारखंड में गवर्नमेंट सेक्टर में, ठीक है, उन सभी में देखिएगा कि अभी जो है असिस्टेंट प्रोफेसर की वैकेंसीज आई हुई हैं, ठीक है। अगर आपने गौर किया है तो अच्छी बात है, और नहीं गौर किया है तो मैं बता दे रहा हूँ। असिस्टेंट प्रोफेसर की वैकेंसीज अभी आई हुई है, ठीक। और इसके साथ किसी भी यूनिवर्सिटी को चलाने के लिए दो चीज़ों की आवश्यकता होती है, ठीक है। जो कर्मचारी होते हैं वो दो प्रकार के, एक होता है आपका टीचिंग और एक होता है आपका नॉन टीचिंग, ठीक है। तो असिस्टेंट प्रोफेसर हो गया आपका टीचिंग, और नॉन टीचिंग कौन होते हैं, जो कि आपके ऑफिशियल वर्क करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जितना भी यूनिवर्सिटी में है इन सभी में तो असिस्टेंट प्रोफेसर ये टीचिंग हो गया। अब बात करता है कि भाई क्लर्क वगैरह हो गया, एमटीएस का पोस्ट हो गया, ठीक है, अकाउंटेंट का पोस्ट हो गया, ये सब कौन करेगा, तो इसलिए लोग नॉन टीचिंग करते हैं, ठीक है। और नॉन टीचिंग को आपको ग्रेजुएट अप्रेंटिस के माध्यम से ये काम के लिए ले रहे हैं, समझ गए बात को। ये भी एक तरह से असिस्टेंट जब प्रोफेसर का वैकेंसी आ रहा है और अप्रेंटिस का भी वैकेंसी आ रहा है, तो बात समझने की बात यह है कि ये नॉन टीचिंग वैकेंसी है ऑफिस में, ठीक है। अब यहाँ पे बहुत सारे पोस्ट हैं। सबसे पहली बात, ये ग्रेजुएट apprenticeship आपका एक साल के लिए है। क्या इसके बाद आपका परमानेंट जॉब लग जाएगा? नहीं, परमानेंट जॉब नहीं लगेगा। यहाँ पे साफ साफ बोल दिया गया है कि यह जो है टेम्पोररी बेसिस है। देखिए यहाँ पे प्योरली, पूर्णतः टेम्पोररी है, ठीक है। यानी कि एक साल होगा, उसके बाद आपको सर्टिफिकेट दिया जाएगा एनएटीएस के थ्रू कि आप जो है इस पोस्ट पे एक साल इस यूनिवर्सिटी के द्वारा कार्य अनुभव या ग्रेजुएट apprenticeship किए हैं, ठीक है। आप बोलिएगा क्या करेंगे सर्टिफिकेट का आचार, आचार नहीं कीजिएगा, <laughs> यूज में ही लाइएगा। बहुत सारे क्या होता है कि जब आप मान लीजिए यहाँ पे आपने कोर्स कर लिया एक साल तक, ठीक है, कोर्स के दरमियान आपको बारह हज़ार रुपया सैलरी दिया जाएगा, खाना वगैरह मिलेगा या हॉस्टल नहीं मिलेगा ये मैं अभी बताऊंगा, ठीक है। तो क्या करेंगे सर्टिफिकेट का, सबसे बड़ी बात यही है, सर्टिफिकेट का आप लोग दोस्तों प्राइवेट कंपनी में ज्वाइनिंग के लिए आप लोग यूज कर सकते हैं। साथ में गवर्नमेंट में भी बहुत जगह वैकेंसीज आता है और लिखा रहता है कि graduation with one year experience, ठीक है। चाहे एक एसएससी का फॉर्म आता है, एसएससी का एक फॉर्म आता है फेज इलेवन, फेज ट्वेल्व का नाम सुने हैं ना, एसएससी, एसएससी फेज एग्जाम, ठीक है। तो इन फेज एग्जाम में आप जो है ये फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं अगर आपके पास सर्टिफिकेट रहेगा तो, समझ गए हैं। तो इसका यूज आप लोग फील्ड में कर सकते हैं, गवर्नमेंट में भी और प्राइवेट में भी सर्टिफिकेट का।
अब बात होता है बारह हज़ार रुपया मिलेगा हमको, ठीक है, हाँ चलिए बारह हज़ार मिल गया। क्या हमें रूम और खाना पीना रहना मिलेगा? देखिए ये बात डिपेंड करता है आपका किस कॉलेज में चाहे कहाँ पे पोस्टिंग होता है। जैसे मैं बात कर लेता हूँ कि अगर किसी का Ranchi University में पोस्टिंग हो गया, ठीक है, और Ranchi University का भी बहुत बच्चा है, बहुत बच्चा bbmku का है, बहुत बच्चा Vinoba Bhave का है, बहुत nilambar pitambar के हैं, बहुत सारे Kolhan University. तो डिपेंड करता है कि आपका यूनिवर्सिटी या कॉलेज, वहाँ पे अगर आपको हॉस्टल दिया जाता है तो आप भी हॉस्टल ले लीजिएगा, ठीक है। और कैंटीन अगर चलता है तो कैंटीन भी मिल जाएगा। लेकिन अगर आपका पोस्टिंग किसी कॉलेज में हो जाता है, जैसे मारवाड़ी कॉलेज में हो गया, ठीक है, मेरा फेवरेट कॉलेज है मारवाड़ी <laughs> इसलिए मैं बार बार मारवाड़ी की एग्जाम्पल देता हूँ। संत ज़ेवियर वगैरह नहीं मिलेगा क्योंकि बहुत हैवी है यार, बहुत डिमांड है, मतलब क्या बताएँ, अमीर एकदम रईस जिसको बोलते हैं ना, रईस, वो रईस, ठीक है, वहाँ पे रईस लोग ही मतलब बहुत ज़्यादा पैसा लगता है। तो आपको एक तरह समझ लीजिए कि संत ज़ेवियर नहीं मिलेगा। अगर संत ज़ेवियर मिल जाता है रांची का तो सच बता रहा हूँ लगेगा कि हाँ भाई कोई मैंने स्कूल में काम किया है, बहुत कुछ सीखने को मिलेगा दोस्तों, सच बता रहा हूँ, क्योंकि उसमें क्रिश्चियन कॉलेज है, पहली बात, बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। संत ज़ेवियर नहीं दिया गया था इसीलिए, ठीक है। तो वैसे कॉलेज जहाँ पे आपको हॉस्टल की सुविधा है तो वहाँ पे हॉस्टल भी मिल जाएगा, कैंटीन की सुविधा है तो कैंटीन भी मिल जाएगा, ठीक है, पैसा बच जाएगा। एग्जाम्पल के लिए जैसे रांची कॉलेज रांची में, तो वहाँ पे आपका हॉस्टल भी मिल जाएगा अगर जिसको पोस्टिंग होता है, जिसको मिलता है, ठीक है, और कैंटीन भी मिल जाएगा, दोनों चीज़ें। अब जैसे कोई आदमी का हो गया जैसे रामगढ़ कॉलेज में, ठीक है, तो रामगढ़ कॉलेज में आपको ना खाना मिलेगा ना रहना मिलेगा, काम कीजिए और जाइए, ठीक है। चलिए ये बात तो हो गया। अब कितना घंटा काम करने पड़ेगा, वर्किंग आवर क्या रहेगा और कितना दिन। तो देखिए यूनिवर्सिटी का जो वर्किंग डे होता है यानी कि आपका मंडे से लेकर के पूरा रविवार शनिवार तक, ठीक है, तो ये आपका वर्किंग डे रहेगा, ठीक है, छः गो वर्किंग डे रहेगा। टाइमिंग कितना घंटा काम करना होगा, देखिए आपको तो आठ घंटा काम करने का लीगली है, लेकिन अगर आप ज़्यादा काम करते हैं तो सर लोग आपसे थोड़ा प्रभावित होंगे और बोलेंगे चलो भाई अच्छा काम कर रहा है बाबू, अच्छा काम कर रही मुन्नी, ठीक है, और आपके प्रति सब कोई थोड़ा सा रुझान रखेंगे, अच्छा रुझान, ठीक है। तो ये डिपेंड करता है आप में कि आप कैसा काम करते हैं। बहुत से लोग जाएंगे अपना रील्स देखिएगा खाली टाइम में, तो वो अलग की बात है भाई, आप कैसा काम करते हैं वो अलग की बात है, ठीक है। वो आपको काम करने के लिए उतना फोर्स नहीं करेंगे, ठीक है, क्योंकि आप ग्रेजुएट अप्रेंटिसशिप में हैं। हाँ, लेकिन आप अच्छा काम करते हैं, वैकेंसी अगर बीच में निकल जाता है कोई, जैसे वैकेंसी आता है ना कॉलेज वगैरह में, तो वो लोग चाहेगा कि आप यहाँ पे घुस जाएँ, ठीक है, ताकि आपको आ, अच्छा काम करते हैं, कोई ईमानदार चाह तो, नहीं तो सेटिंग वेटिंग तो सब जगह होता है, समझ गए हैं। तो काम छः दिन होगा और उसमें आपका आठ घंटा का काम रहेगा। खाना पीना रहना डिपेंड करता है कॉलेज पे, ठीक है। बारह हज़ार मिलेगा, क्या उससे ज़्यादा मिलेगा? नहीं, एक रुपया ज़्यादा नहीं मिलेगा यार। <laughs> ठीक है, तो बारह हज़ार ही मिलेगा। और आप बोलिएगा कि हम एक साल तक वहाँ पे काम करेंगे, क्या क्या काम करेंगे बता दीजिए। देखिए यहाँ पे कुछ पोस्ट हैं, जैसा कि आपका यहाँ पे पहला है वेरियस एडमिन सेक्शन। यह जो रहेगा मैक्सिमम आदमी जो सिंपल प्री ग्रेजुएशन किए हैं उनको यहाँ पे मिलेगा। और इसमें क्या होगा वेरियस एडमिन सेक्शन में कि प्रशासनिक काम जो भी होता है ऑफिस का, वो ऑफिस का काम करना होगा इनको, चाहे आप यूनिवर्सिटी में मिले चाहे आपको कॉलेज में मिले, ठीक है। तो आपको काम करना होगा, ऑफिस का ही काम करना होगा, कागज़ पत्थर का जो भी होगा, ठीक है, ये वाला पोस्ट में। अकाउंट सेक्शन में अगर आप भरे हैं तो आपको अकाउंट का काम दिया जाएगा कि कितना पैसा कौन बच्चा फीस गया, कितना जमा किया, ठीक है, किसका कितना फीस बाकी है, मास्टर का कितना सैलरी है, इस सबको आपको अकाउंट सेक्शन में करना पड़ेगा, ठीक है। मेन काम यही सब रहेगा, फीस काटना बच्चा का जो भी स्टूडेंट आएगा। आगे देख लेते हैं फिजिक्स लैब। तो फिजिक्स लैब तो जानते ही हैं, फिजिक्स का लैब में आपको काम मिल जाएगा और लेबोरेटरी में वगैरह में रहिएगा तो यहाँ पे काम का प्रेशर सबसे कम रहेगा, ठीक है। फिजिक्स लैब, केमिस्ट्री लैब, इस सब में सबसे कम काम रहता है ये लैब वाला में, ठीक है। बाकी सबसे ज़्यादा काम किस में रहेगा वो भी बता रहा हूँ। और यहीं पे आता है आपका chemistry lab, botany lab, zoology lab, ये आपके काम यहाँ इन सब में कम होगा, क्योंकि साइंस का वाले बच्चों को जब प्रैक्टिकल होगा, ठीक है, लैब होता है, प्रैक्टिकल होता है, उस टाइम पे आपको वहाँ पे जो भी इंस्ट्रूमेंट का यूज होगा वो आपको लाने के लिए बोलेंगे, कुछ ट्रेनिंग करके सिखाया जाएगा आपको कि देखिए ये सारा केमिकल्स क्या है, ये एच टू ओ क्या है, ठीक है, जल है, एन ए सी एल सबको जानते हैं, H two S O four, ठीक है, ये सब कुछ जो भी होगा यही सब बताया जाएगा, ठीक है। तो आपको सबसे काम कम का प्रेशर रहेगा आपका लैब वाला में, सबसे कम काम। कंप्यूटर लैब और सेक्शन में जो कंप्यूटर से रिलेटेड, जैसे किसी किसी आ, होता है ना कि कंप्यूटर एक अलग से क्लास किया जाता है, तो कंप्यूटर लैब में आपको मिल सकता है, ठीक है। दूसरा आपको जो है कंप्यूटर ऑपरेटर का भी काम मिल सकता है कंप्यूटर लैब सेक्शन में, कंप्यूटर ऑपरेटर का काम मिल सकता है। कॉलेज का कोई जैसे नोटिस वगैरह तो हो गया तो नोटिस आपको बनाने दे दिया जाएगा कि लीजिए जी एक नोटिस छाप दीजिए, बाहर में चिपकाना है इसको, ठीक है। तो इस तरह से आपको M S Word, Excel, PowerPoint में इसमें ज़्यादा काम रहेगा, सबसे ज़्यादा काम रहेगा एम एस वर्ड में, कंप्यूटर लैब में, ठीक है। लाइब्रेरी, लाइब्रेरी का वही किसको कितना बुक चाहिए, कौन बुक ले गया, सब नोट करके रखना पड़ेगा लाइब्रेरी में, ठीक है। अब बात कर लेते हैं कि यहाँ पे सबसे ज़्यादा काम का प्रेशर किसका रहेगा। तो सबसे ज़्यादा काम का प्रेशर जो रहेगा आपका वेरियस एडमिन सेक्शन का रहेगा। सबसे ज़्यादा सीखने को भी इसी को मिलेगा, क्यों? क्योंकि ये सबसे ज़्यादा काम करेगा तो सीखने को भी इसी को मिलेगा। दूसरा प्रेशर रहेगा अकाउंट सेक्शन का, ठीक है। और तीसरा प्रेशर रहेगा यहाँ पे कंप्यूटर लैब का। सबसे ज़्यादा पढ़ने को समय किसको मिलेगा? तो सबसे ज़्यादा पढ़ने का समय मिलेगा ये लाइब्रेरी वाला को। ये लाइब्रेरी में खुद रहेगा यार, पढ़ेगा <laughs> और पढ़ाएगा, मतलब जो भी आएगा किताब देगा, ठीक है। तो लाइब्रेरी सेक्शन पढ़ने का सबसे ज़्यादा स्कोप है। उसके बाद ये फिजिक्स लैब, यहाँ पे आपको कोई पूछने नहीं जाएगा, आप अपना लैब कीजिए, ठीक है। और सबसे ज़्यादा काम का प्रेशर जो रहेगा ये इसके साथ रहेगा, ठीक है, सबसे ज़्यादा सीखने को भी इसी को मिलेगा, समझ गए हैं। तो बीच में क्या हम इसको छोड़ सकते हैं? बहुत सा बात आता है, जैसे मैं भी अगर ज्वाइन कर लिया यार, और मैं भी ज्वाइन करूँगा, क्योंकि यूट्यूब जो है ना माथा ख़राब कर देता है। सच बता रहा हूँ दोस्तों, अगर आप कोई ऑनलाइन जॉब करते हैं ना तो दिमाग का दही हो जाएगा, सोच सोच के थिंकिंग ओवर थिंकिंग करने लगिएगा, मानसिक तनाव हो जाता है यार, मेंटल प्रेशर। भले यूट्यूबर लोग नहीं बोलता है, लेकिन सच बता रहा हूँ, रियलिटी है। जो लोग यूट्यूब में काम करता है ना, पूछ के देखिए उनका मानसिक हालत कैसा होता है, ठीक है। तो <laughs> मैं तो इस सबसे डर जाता हूँ यार, कभी-कभी आँख ख़राब हो जाता है, ठीक है। तो मैं भी ज्वाइन कर लूँगा जो भी होगा। और हाँ, बीच में जैसे मेरा भी जॉब लग गया, ठीक है, क्योंकि मैं भी बहुत ज़्यादा वेटिंग लिस्ट में हूँ, बहुत सारे वैकेंसीज में अभी भी इंडियन ऑयल में वेटिंग लिस्ट में हूँ। तो अगर जॉब लग जाता है बीच में तो क्या मैं छोड़ सकता हूँ? इसका जवाब है हाँ भी और ना भी। अगर आपका एक से दो महीना हो गया है तो आप छोड़ सकते हैं, लेकिन अगर आप फिर आठ से नौ महीना कर लिए हैं या फिर छः महीना कर लिए हैं तो फिर आपको छोड़ना मुश्किल पड़ जाएगा, क्योंकि जितना पैसा खर्चा हुआ है हो सकता है सब आपको रिटर्न करना पड़ेगा, ठीक है, विथ इंटरेस्ट। तो ये तो बात आपको कॉलेज वाले ही बता पाएंगे क्लियरली। तो जब ज्वाइनिंग होगा उसी टाइम पूछ लीजिएगा कि सर अगर बीच में हमको छोड़ना पड़ जाए, कहीं पे काम लग जाता है अच्छा, तो क्या मैं छोड़ सकता हूँ? बाकी मैं पूछ के देखूँगा, अगर होता है वैसा तो मैं बता दूँगा, ठीक है। तो ये हो गया। अब डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन की बात आती है कि डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन क्या होगा, कब होगा, किसका कब आएगा नोटिस। देखिए सभी यूनिवर्सिटी का हो गया, बस एस के एम यू अभी तक फॉर्म भी नहीं निकाला है, एस के एम यू तुमका, इसका अगर आएगा तो मैं बता दूंगा। सबसे पहले फॉर्म जिनका जिनका हो गया है और बारह तारीख तक ही उठाया है, क्या नेक्स्ट तारीख तक उठाएगा मालूम नहीं। बारह तारीख तक फॉर्म वाला बी बी एम के और Vinoba Bhave दोनों में उठाया है। अगर तेरह तारीख से जितना अठारह तारीख तक फॉर्म भराया था उन सब का अगर आता है तो मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। फिलहाल तो बारह तारीख पहले कोई उठाया है। आर यू की बात कर लेते हैं या फिर npu की, चाहे Kolhan University chaibasa की, तो अभी तक इनका कोई नोटिस नहीं आया है, आएगा तो बता दूंगा। आप बात कर लेते हैं डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन में क्या क्या लगेगा। तो सबसे पहले तो आपको कास्ट सर्टिफिकेट लगेगा, कास्ट सर्टिफिकेट से काम चल जाएगा। अगर ओबीसी है तो बहुत अच्छा है, ठीक है, नहीं तो आपका कास्ट सर्टिफिकेट जिसमें आप हैं OBC, ST, SC, EWS, caste certificate से काम चल जाएगा, क्योंकि यह झारखंड का अंदर का है तो आपको इससे काम हो जाएगा। ओबीसी सेंट्रल गवर्नमेंट की वैकेंसी के लिए होता है, ठीक है। तो देखते हैं, कास्ट सर्टिफिकेट से काम चल जाना चाहिए। वहाँ पे आपका कैटेगरी सर्टिफिकेट लिखा होता है, कैटेगरी वन, ठीक है, कैटेगरी टू। दूसरा क्या क्या लगेगा और, तो आपका देखिए टेंथ, जो भी चीज़ आपको यहाँ पे ज़रूरत हो सकता है, जैसे मैं अनुमान करके बता रहा हूँ क्योंकि अभी तक ये फर्स्ट टाइम है और किसी का अभी तक प्रोसेस नहीं हुआ है। टेंथ का मार्कशीट लग सकता है और ओरिजिनल, ठीक है, ये ट्वेल्थ का मार्कशीट और ओरिजिनल, ठीक है, फिर ग्रेजुएशन का मार्कशीट और ओरिजिनल चाहे प्रोविजनल, ठीक है, क्योंकि बहुत सारे लोगों के ग्रेजुएशन में अभी तक प्रोविजनल ही आया है, ठीक है, बस इतना। उसके बाद कास्ट सर्टिफिकेट तो बता ही दिया, रेसिडेंटल सर्टिफिकेट भी मांग सकते हैं ये, ठीक है, और इनकम सर्टिफिकेट EWS का मांगा जा सकता है, इनकम सर्टिफिकेट और OBC का, ठीक है, ये हो गया। उसके बाद आधार कार्ड लगेगा, ठीक है, आधार कार्ड लगेगा, और क्या लगेगा, फ़ोटो लगेगा, फ़ोटो आठ दस कॉपी लग जाएगा, उससे भी ज़्यादा लगेगा फ़ोटो, ठीक है, ये आठ दस कॉपी से भी ज़्यादा लगेगा फ़ोटो। और जो आपने पोस्ट सिलेक्शन किया था उसी के अकॉर्डिंग आपको जो है आ, मिलेगा जहाँ भी आपने अप्लाई किया है, ठीक है। बात कर लेते हैं कितना नंबर से उठेगा, तो मिनिमम मान के चलिए ना कि सोलह सौ से ज़्यादा मार्क्स है ना तो आप उठने का संभावना है, उससे कम है तो फिर उठने का संभावना बहुत कम है। सोलह सौ और सत्रह सौ प्लस जिसका है एकदम हंड्रेड परसेंट है कि उठ जाइएगा वो, ठीक है, सत्रह सौ से प्लस जिसका है वो हंड्रेड परसेंट उठ जाइएगा, सोलह सौ से ज़्यादा है तो संभावना है, ठीक है। और सोलह सौ से कम है, जैसे किसी का चौदह सौ है तो बहुत रेयरली है कि चौदह सोलह सौ से कम वालों को उठाया जाएगा, लेकिन फिर भी उम्मीद है भाई उठ जाइएगा, ठीक है, क्योंकि झारखंड की वैकेंसी है, बहुत कम आदमी ने अप्लाई किया है। और टोटल बात कर लें तो लगभग हमारा कितना वैकेंसी है एक बार जोड़ के देख लेते हैं। छियानवे को है bbmku में, ठीक है, Vinoba Bhave में एक सौ ग्यारह, NPU में टोटल कितना था जी, इसी के आसपास था, छिहत्तर के आसपास, सत्तर को मान के लेते हैं, ठीक है। Kolhan University में एक सौ बीस को था, Ranchi University में एक सौ छप्पन था, ठीक है। और था क्या किसी में NPU, VBU, हाँ बस इतना ही। तो देखिए कितना हो जाता है, एक सौ, दो सौ, इसको हम इधर से जोड़ लेते हैं, ठीक है। अच्छा अच्छा चलिए जोड़ते हैं, एक सौ, दो सौ, तीन सौ, इसको एक सौ जोड़ते हैं चार सौ, ठीक है, पाँच सौ, साढ़े पाँच सौ के आसपास जो है वैकेंसीज हैं। तो और अप्लाई करने वालों की संख्या कितनी है, अप्लाई करने वालों की संख्या लगभग लगभग साढ़े पाँच हज़ार के आसपास है, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा भीड़ नहीं है। अब देखिए किनका किनका होता है, मैंने जितना भी जानकारी था मुझे, मैंने सब कुछ बता दिया। हाँ एक बात पक्का है कि आप जो रहिएगा, जैसे मान लीजिए दस गो आदमी एक जगह पे पोस्टिंग होएगा एक कॉलेज में, तो जितना भी दोस्त लोग हैं सब कोई आपस में रूम लेकर के रहिएगा तो खर्चा आपका कम आएगा, और जो भी बचेगा आठ सात आठ हज़ार खा पी के, उसके बाद पढ़ाई अपना करते रहिए आगे का जो भी रहे, प्राइवेट या काम या गवर्नमेंट, लगे रहिए भाई, ठीक, लगे रहो मुन्ना भाई। देखिए दोस्तों ज़िंदगी बहुत डिफ़िकल्ट है यार, क्या बताएं, मैं खुद <laughs> सोच सोच के पागल हो जाता हूँ तो कभी कभी। मैं आपको अपने दोस्तों से कम थोड़ी मानता हूँ। चलिए बाय, जोहार, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, thank you. और एक चीज़ सजेशन देना चाहूँगा कि जिसका भी हो जाता है, और अगर आपके पिताजी या घर में कमाने वाला कोई ख़ास आदमी नहीं है, बीस हज़ार से कम आपके पिताजी कमाते हैं, तो प्लीज़ मैं कहूँगा कि ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है। बाकी बाद में जो होगा देखा जाएगा, क्योंकि यार स्थिति अभी बहुत ख़राब है झारखंड का, ठीक है। गवर्नमेंट जॉब के भरोसे मत रहिए, कब होगा कब नहीं होगा। प्राइवेट जहाँ पर भी लगता है ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है ना। चलिए, और हाँ, और एक चीज़ सजेशन देना चाहूँगा कि आप जो है पीजीडीसीए का कोर्स कर सकते हैं इन एक साल में। पीजीडीसीए क्या होता है? पीजीडीसीए, ठीक है, post graduation diploma in computer application, ठीक है। यह एक कोर्स होता है दोस्तों कंप्यूटर के फील्ड में, जिसमें आप कंप्यूटर में बहुत ज़्यादा नॉलेज ले सकते हैं और यह यूनिवर्सिटीज़ में होता है, ठीक है। ये कोर्स का बहुत ज़्यादा डिमांड है, आ, मतलब ये कोर्स किए रहेंगे ना तो आपको प्राइवेट कंपनी बहुत जल्दी आपको जॉब दे देगा, बस आपके पास जो जो स्किल है वो होना चाहिए, ठीक है। तो पीजीडीसीए का भी कोर्स कर सकते हैं साथ में, और जितना भी होगा देखिएगा नॉलेज लेने का, ठीक है। अधिक से अधिक आप ये कोशिश कीजिएगा कि यार अगर हो जाता है तो अपना टाइम को सही जगह यूटिलाइज करने का, क्योंकि एक बार टाइम बीत गया ना, अट्ठाईस, जहाँ आपका पच्चीस साल प्लस होने लगा ना, पच्चीस छब्बीस सत्ताईस, पढ़ने में भी मन नहीं लगेगा और फिर एक अजीब टाइप से कि अब नहीं काम तो करना ही पड़ेगा। और आप में से जितने भी लोग होंगे सब ट्वेंटी प्लस के होंगे, है ना, twenty one twenty two plus के ही होंगे सब। तो चौबीस पच्चीस बाईस बीस से पच्चीस के बीच में होंगे, तो काम ज्वाइन कर लीजिए, उसके बाद प्राइवेट या सरकारी जो मिलता है कर लीजिए, ज़्यादा मत सोचिए यार, ठीक है। Thank you, bye.